हेलो बच्चों, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Math Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा 6 और 7 गणित विषय की workbook 2023-24 के कार्यपत्रक 100 को हल करना सीखेंगे। बच्चों, कार्यपत्रक 1 से लेकर 99 तक सभी को मैंने बहुत अच्छे से हल करा दिया है। उनके लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है या फिर बच्चों चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप उन सभी क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। बच्चों, आज के इस कार्यपत्रक में हम लघुत्तम समापवर्त्य यानी एलसीएम, जिसे बच्चों हम लसप भी कहते हैं, क्या कहते हैं? लसप। और बच्चों महत्तम समापवर्तक यानी कि जिसे हम एचसीएफ मसप भी कहते हैं, इसकी समझ बना पाना सीखेंगे। बच्चों, हमने पिछले कार्यपत्रक जो कुछ पहले थे उनमें भी हमने लसप और मसप के बारे में सीखे था। वही बात हम दोबारा सीखेंगे कि लसप और मसप को कैसे ज्ञात करते हैं। देखो बच्चों, पहला प्रश्न है कि भाग विधि के द्वारा हमें क्या ज्ञात करना है? लघुत्तम समापवर्त्य ज्ञात करना है। देखो बच्चों, पहला प्रश्न है 36, 48 और 72। तो बच्चों सबसे पहले किसका भाग देंगे? 2 का भाग। बच्चों 2 का भाग 36 में कितनी बार जाएगा? 18 बार। फिर बच्चों 2 का भाग 48 में कितनी बार जाएगा? बच्चों 24 बार। और 2 का भाग 72 में कितनी बार जाएगा बच्चों? 36 बार। ठीक है, अब बच्चों हम क्या करेंगे, ऐसे एक लाइन खींच देंगे और बच्चों अब हम वापस इसका भाग देंगे। वापस बच्चों 2 का भाग देंगे, 18 में 9 बार, 24 में 12 बार और 36 में बच्चों कितनी बार? 18 बार। ठीक है, वापिस बच्चों हम ऐसे लाइन खींच देंगे। यहाँ पर इसका भाग देंगे बच्चों, 2 का भाग देंगे, 9 में नहीं जाता तो ऐसा का ऐसा, 2 का भाग 12 में 6 बार, 2 का भाग 18 में कितनी बार बच्चों? 9 बार। अब बच्चों वापस इसका भाग देंगे, वापस बच्चों हम देंगे 2 का भाग, 9 में नहीं जाता ऐसा का ऐसा, 2 का भाग 6 में 3 बार और 9 में नहीं जाता तो ऐसा का ऐसा। फिर बच्चों किसका भाग देंगे? फिर बच्चों हम भाग देंगे 3 का। तो बच्चों 3 का भाग 9 में कितनी बार जाएगा? 3 बार। 3 में कितनी बार जाएगा? 1 बार। और 3 का भाग 9 में कितनी बार जाएगा? 3 बार। और बच्चों लास्ट में जब हम 3 का भाग वापस देंगे तो सब में भाग कितनी बार जाएगा? एक बार भाग चला जाएगा, यानी आपकी भाग प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। अब बच्चों हमें क्या करना है, जिस जिसका हमने भाग दिया है उन सबका गुणा करना है। तो बच्चों हम लिखेंगे एलसीएम बराबर यानी लसप बराबर 2 गुणा 2 गुणा 2 गुणा 2 गुणा 3 गुणा 3, यानी जिस जिसका हमने भाग दिया है उन सबका गुणा करना है। देखो बच्चों 2 दूनी 4, 4 दूनी 8, 8 दूनी 16, 16 का बच्चों किससे गुणा करना है? 3 तिया 9 से। तो बच्चों 16 नम कितना होता है? 144। तो बच्चों हम कह सकते हैं कि 144 वह छोटी से छोटी संख्या है जिसमें 36, 48 और 72 तीनों का भाग पूरा पूरा जाता है। ठीक है, आगे बच्चों दूसरा प्रश्न है, हमें 24, 50 और 90 का एलसीएम निकालना है। किसका भाग देंगे बच्चों? 2 का। 24 में 12 बार, 50 में 25 बार और 90 के अंदर 45 बार। ठीक है, आगे बच्चों किसका भाग देंगे? 3 का। 3 चौक 12, फिर 25 में नहीं जाता तो ऐसा का ऐसा, 45 में कितनी बार जाएगा बच्चों? 15 बार।
ठीक है, अब बच्चों किसका भाग देंगे? पांच का। चार में नहीं जाता तो ऐसा का ऐसा, पांच का भाग पच्चीस में पांच बार और पांच का भाग पंद्रह में तीन बार। ठीक है, अब देखो संख्या तीनों अलग अलग आ गई, तीन, पांच और चार, तो हमें आगे भाग देने की जरूरत नहीं है। अब बच्चों सबका गुणा कर देंगे तो एलसीएम बराबर दो गुणा तीन गुणा पांच और फिर ये संख्या देखो चार का भाग चार में एक बार जाएगा, फिर पांच का भाग पांच में एक बार और तीन का भाग तीन में एक बार, तो इन तीनों को भी गुणा में लिख देंगे, चार गुणा पांच गुणा तीन। अब बच्चों सबका गुणा करना है, दो तिया छः, छः पंजे तीस, तीस का चार से एक सौ बीस, एक सौ बीस का गुणा करना है पंद्रह से, तो बच्चों कितना आ जाएगा? अट्ठारह सौ। कितना आ जाएगा बच्चों? अट्ठारह सौ। यानी अठारह सौ बहुत छोटी से छोटी संख्या है जिसमें चौबीस, पचास और नब्बे तीनों का भाग पूरा पूरा जाता है। ठीक है, आगे बच्चों तीसरा प्रश्न है पैंतालीस, पिचहत्तर और एक सौ पाँच, इसका हमें क्या निकालना है? लसप। बच्चों किसका भाग दे देंगे? पांच का, पांच नम पैंतालीस, फिर बच्चों पंद्रह पंजे पिचहत्तर और इक्कीस पंजे एक सौ पाँच। कितनी बार जाएगा? पैंतालीस में नौ बार, पिचहत्तर में पंद्रह बार और एक सौ पाँच में इक्कीस बार। अब बच्चों किसका भाग देंगे? तीन का, तीन तिया नौ, तीन पंजे पंद्रह और तीन सत्ते इक्कीस। देखो बच्चों तीनों संख्या अलग अलग आ गई, तो हम सीधा अब गुणा कर देंगे। तो बच्चों पांच गुणा तीन गुणा तीन गुणा पांच गुणा सात। ठीक है बच्चों, पांच तिया पंद्रह, पंद्रह तिया पैंतालीस। ठीक है, पंद्रह तिया पैंतालीस, पैंतालीस का गुणा करना है सात पंजे पैंतीस के साथ। तो बच्चों जब पैंतालीस का गुणा पैंतीस से करेंगे तो ये आ जाएगा पंद्रह सौ पिचहत्तर। कितना आ जाएगा बच्चों? पंद्रह सौ पिचहत्तर। यानी पंद्रह सौ पिचहत्तर वह छोटी से छोटी संख्या है जिसमें पैंतालीस, पिचहत्तर और एक सौ पांच तीनों का भाग पूरा पूरा जाता है। आगे बच्चों प्रश्न संख्या दो, हमें महत्तम समापवर्तक यानी कि जो मसप है वो अभाज्य गुणनखंड विधि से ज्ञात करना है। ठीक है, सबसे पहले बच्चों बारह के टुकड़े करने हैं। बच्चों बारह के अंदर दो का भाग देंगे तो कितना आ जाएगा बच्चों? छह आ जाएगा। ठीक है, फिर बच्चों छह के अंदर दो का भाग देंगे तो कितना आ जाएगा? तीन। देखो दो दूनी चार, चार तिया बारह। फिर बच्चों है चौबीस, चौबीस में बच्चों दो का भाग देंगे कितना आ जाएगा? बारह। बच्चों बारह में दो का भाग देंगे कितना आ जाएगा? दो का भाग देंगे तो छः। बच्चों छः में दो का भाग देंगे तो कितना आ जाएगा? तीन। तो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ तिया चौबीस। अगला है बच्चों छत्तीस। ठीक है बच्चों छत्तीस में दो का भाग देंगे कितना आएगा? अट्ठारह। बच्चों अट्ठारह में दो का भाग देंगे कितना आ जाएगा? नौ। ठीक है, कितना आ जाएगा बच्चों? नौ। नौ में तीन का भाग देंगे बच्चों कितना आ जाएगा? तीन। तो दो दूनी चार, चार तिया बारह और बारह तिया छत्तीस। अब बच्चों हमें क्या करना है? मसप निकालना है। तो मसप के लिए हम क्या करेंगे बच्चों कि उभयनिष्ठ गुणनखंड, उभयनिष्ठ गुणनखंड यानी ऐसी कौन सी संख्या है जो तीनों का गुणनखंड है, उभयनिष्ठ गुणनखंड।
जो तीनों के अंदर मौजूद है। तो बच्चों उभयनिष्ठ गुणनखंड कौन कौन से हैं? देखो दो इधर भी है, दो इधर भी है, दो इधर भी है, एक आ गया दो बाहर। फिर बच्चों दो इधर भी है, दो भी इधर है और इधर भी है, एक दो और बाहर आ गया। फिर बच्चों देखो तीन इधर है, तीन इधर है और तीन इधर है, तीन तीनों में कॉमन है। तो बच्चों आपका जो एच सी एफ है, जो मसप है, वो कितना आएगा? दो दूनी चार और चार तिया बारह, कितना आ जाएगा? बारह। ठीक है बच्चों, यानी बारह वह बड़ी से बड़ी संख्या है जिसका भाग बारह, चौबीस और छत्तीस के अंदर पूरा पूरा जाता है। आगे बच्चों दूसरा है साठ, एक सौ बीस और दो सौ चालीस। बच्चों सबसे पहले साठ के टुकड़े, बच्चों दो का भाग देंगे कितना आ जाएगा? तीस। तीस में बच्चों दो का भाग देंगे कितना आ जाएगा? पंद्रह। बच्चों पंद्रह में तीन का भाग देंगे कितना आ जाएगा? पाँच। ठीक है, तो साठ के टुकड़े हो गए ये। अब बच्चों देखो क्या है, एक सौ बीस, साठ का क्या होता है? डबल होता है, तो दो और जुड़ जाएगा, दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा पाँच, क्योंकि बच्चों साठ का डबल है एक सौ बीस, तो हमने दो को और एक्स्ट्रा लिख लिया। फिर बच्चों दो सौ चालीस, एक सौ बीस का डबल है दो सौ चालीस, तो दो और एक्स्ट्रा जुड़ जाएगा, तो दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा पाँच। ठीक है बच्चों, अब हम लिखेंगे उभयनिष्ठ गुणनखंड जो तीनों के अंदर मौजूद है। तो बच्चों उभयनिष्ठ गुणनखंड, तो बच्चों इन तीनों के अंदर उभयनिष्ठ गुणनखंड कौन कौन से हैं? देखो बच्चों इधर भी दो है, इधर भी दो है और इधर भी दो है, दो गुणा दो, देखो दो इधर भी है, दो इधर भी है और इधर भी। फिर बच्चों क्या है, तीन इधर भी है, तीन इधर भी है और तीन इधर भी है, तो क्या हो गया तीन। फिर बच्चों पांच इधर भी है, इधर भी है और इधर भी, तो यहाँ पर हो गया पांच। अब बच्चों हम क्या करेंगे, सबका गुणा, तो दो दूनी चार, चार तिया बारह, बारह पंजे साठ, आपका मसफा कितना आ गया, साठ आ गया। ठीक है बच्चों, आगे है प्रश्न संख्या तीन, आठ और बारह का लघुत्तम समापवर्त्य, यानी बच्चों वह बड़ी से बड़ी कौन सी संख्या है जिसमें आठ और बारह दोनों का भाग जाता है? तो बच्चों वो संख्या है चौबीस। चौबीस के अंदर आठ का भी भाग जाता है और बारह का भी भाग पूरा पूरा जाता है। आगे बच्चों है अठारह और तीस का महत्तम समापवर्तक, यानी बच्चों वह छोटी से छोटी कौन सी संख्या है जिसका भाग अठारह और तीस दोनों में जाता है? तो बच्चों वह संख्या कौन सी है? वह बच्चों संख्या है आपकी छह। छह का भाग अठारह में भी पूरा पूरा जाता है और छह का भाग तीस में भी पूरा पूरा जाता है। आगे बच्चों देखो, वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करो जिससे बारह, सोलह और चौबीस पूरी तरह विभाजित हो जाए। कौन सी संख्या बच्चों? बड़ी से बड़ी। तो बच्चों जब हमें बड़ी से बड़ी संख्या निकालनी है तो हम क्या निकालते हैं? एच सी एफ यानी कि मसपा निकालते हैं। क्या निकालते हैं बच्चों? मसपा। तो बच्चों मसपा कैसे निकालेंगे? देखो बच्चों बारह के टुकड़े करने हैं। बारह के टुकड़े क्या होंगे? दो गुणा दो गुणा तीन, ये हो गए बारह के टुकड़े। फिर बच्चों सोलह के टुकड़े क्या करेंगे बच्चों? दो गुणा दो, दो दूनी चार, चार दूनी आठ और आठ दूनी सोलह। फिर बच्चों किसके? चौबीस के। चौबीस के टुकड़े बच्चों क्या होंगे? दो गुणा दो, दो दूनी चार। फिर बच्चों चार तिया बारह, ठीक है, और चार तिया बारह और बारह दूनी चौबीस, तो ये हो गए बच्चों चौबीस के टुकड़े। अब हमें क्या निकालना है बच्चों, इनका मसप निकालना है, एच सी एफ। तो एच सी एफ बच्चों सब में कॉमन कौन है, देखो दो दो और दो, सबसे पहले दो बाहर आ गया, फिर बच्चों दो दो और दो, यहाँ पर एक और दो बाहर आ गया। फिर बच्चों देखो, देखो तीन बारह के अंदर भी है, चौबीस के अंदर भी है, लेकिन सोलह में नहीं है। तो बच्चों आपका जो मसप है वो कितना आ जाएगा बच्चों, आपका जो मसप है वो आ जाएगा चार, ठीक है। तो बच्चों वह बड़ी से बड़ी संख्या क्या है, वह बड़ी से बड़ी संख्या चार है, जिससे बारह, सोलह और चौबीस पूरी तरह क्या होते हैं, विभाजित होते हैं। तो आपका उत्तर कितना हो जाएगा बच्चों, चार हो जाएगा, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं कि एच सी एफ बारह, सोलह और चौबीस, इन तीनों का जो मसप है वो बच्चों कितना होगा, चार होगा। यानी चार वह बड़ी से बड़ी संख्या है जिसका भाग बारह, सोलह और चौबीस तीनों के अंदर पूरा पूरा जाता है। आगे बच्चों बात करते हैं प्रश्न संख्या छह, तीन टंकियों का परिमाप छह मीटर, दस मीटर और आठ मीटर है। रस्सी की वह छोटी से छोटी लंबाई ज्ञात करो जिससे प्रत्येक टंकी पर पूरी बार लपेटा जा सके। तो बच्चों यहाँ पर देखो छोटी से छोटी, यानी हमें क्या ज्ञात करना है, लसप। क्या ज्ञात करना है बच्चों, लसप ज्ञात करना है। तो बच्चों कैसे ज्ञात करेंगे, देखो छह, दस और आठ, ठीक है। तो बच्चों सबसे पहले दो का भाग, छह में तीन बार, दस में पांच बार, आठ में चार बार। देखो बच्चों तीनों संख्या अलग अलग आ गई, तो हमें क्या करना है, सीधा गुणा करना है। तो बच्चों एलसीएम बराबर दो गुणा तीन गुणा पांच गुणा चार, तो बच्चों पांच चौक बीस, बीस का गुणा करना है छह से, कितना हो जाएगा बच्चों एक सौ बीस, ठीक है। तो बच्चों रस्सी की छोटी से छोटी लंबाई कितनी है, एक सौ बीस मीटर। रस्सी की छोटी से छोटी लंबाई एक सौ बीस मीटर है, ताकि वह छह मीटर, दस मीटर और आठ मीटर परिमाप की जो टंकी है उसके चारों तरफ अच्छे से लपेटी जा सके। तो इसका उत्तर हो जाएगा एक सौ बीस मीटर, ठीक है बच्चों। तो इस तरह हमने आपके कार्यपत्रक सौ के सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो बच्चों लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।